जिनके पास अपनी जर्म कुंडली या जन तारिक मौजूद नहीं है अब उनका भी शिमला के रिज मैदान में पासा फैंकर भविश्य बताया जा रहा है वर्शो पुरानी पांडूलीपी में अंक के अधार पर देखा जाता है फल, कला और हस्त शिर्प इसमें किसी कुंडली की आविशक्ता नहीं होती इसमें सारा खिल पासों का होता है पासे में लूडों की तरह कई परकार के बिंदू बने होते हैं पासे फैंकने पर जो अंक आता है उसी के हिसाब से भविश्य में संभावित घटनाओं पर तथ्यों का आकलन किया जाता है तस्वीर आपको दिखा रहे हैं शिमला खेक हरेज मैदान की जहां पर कलायम शिल्फ मेले कायोजन किया गया है और इसमें यहां पर आप देख सकते हैं जो पुरानिक गरंथ है जिकार यह जाता है कि यह पांडूली पीस में लिखी गई है और यह गरंथ आपको बहिश्य बत अगना है और उसके बाद पासे कि जो अंक निकलते हैं उसके अनुसार आपको जो है वीधी बताई जाएगी बताई जाएगा कि जो आप काम सोच रहे हैं विचार कर रहे हैं वह आपके लिए ठीक है या नहीं है क्या उसमें आपको करना है पर अगे बने को डीका थेंटा नियरी को देख आप बाद हातकी है МУЗЫКА यह एकोनी माने ouve ट्रीफ जो गश्य कहा जलेको फश्य कोबस्या सी जोख ट्रीक जख आगे बीचे ज़ी पीचिर्वे जोख तुमारे बोईरी बहुत है, तुमारे शत्रु बहुत है, टांखी जने वाले बहुत है, विच कारणचित बहुत होगी, डन नहीं, डन नहीं, जो काम का तुमारा विचार है, एम डनेगा, इस काम को, इस काम में लाभ भी नहीं है, जोगा चित, सम गमी है, सामाने और सी अच्छी भी नहीं है, खराब भी नहीं है, ठीक ऐसे ठीक नहीं है, जिब जाटा ते, भीड भी आप देख सकते, इनके आसपास है, 27 नौंबर तक आपको यहां पर यह पासा फेंकर भिश्य पताएंगे अगर आप देखना चाहते हैं तो यह देखिए केतनी भीड़ जो है यहां इनके पास उम्ड़ी हुई है यह पर आप क्या आप से यह बताता है यह काम बूरा है यह काम बूरा चिन्थ होगी काम भिगड़ेगा नौ गरो की पूदा करे धरम करना बड़ा लाब होगा चिन्थ बूरी है यह बता है वी टाम का आप किस दो दाव तिरी चौन को पहले दाव तिरी चौन को दाव तरीज चौक दाव तरीज उतम तुमको लाब घर में मिलेगा राज दर्वार से लाब मिलेगा, सिरी पूल की देवी की पुजा करनी पुजा करनी लाब होगा पानी से पानी, चौक फोग, दो चौक के मार दिये, तरीक है, दो चौक तरीक है, ठीक आएगे से, जाब ना होगा, चेंट कुशूब है, अशूब है बनाओंगे, शूब रहेंगे, ये बचा लिएगे